Hello friends, welcome to the channel Preet's garden. Friends, video की शुरुआत सुंदर से रेड कलर के जेरेनियम फ्लावर्स के साथ, और ये देखिए बंचेस में फ्लावर्स आए हुए हैं, बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम एक ऐसे organic pesticide की बात करेंगे जो बहुत स्ट्रॉन्ग है और बहुत काम का है। आपके प्लांट्स में चाहे कोई भी पेस्ट या इंसेक्ट अटैक हो, चाहे वो स्पाइडर माइट्स हो, लीफ माइनर हो, मिलीबग हो, एफिड्स हो, किसी तरह का भी कोई भी पेस्ट अटैक हो फ्रेंड्स, ये सब पर काम करता है। और ये इतना स्ट्रॉन्ग है फ्रेंड्स कि इसके आगे बाकी सारे pesticide फेल हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो मार्केट में काफ़ी तरह के केमिकल पेस्टिसाइड्स भी आते हैं, बट हमें उनसे बचना चाहिए, हमें उन्हें प्लांट्स पर यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि वो हमारे प्लांट्स को भी ख़राब कर देते हैं। दूसरा, मैं तो अपने प्लांट्स पर फ्रेंड्स कभी केमिकल का यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे उन चीज़ों की कोई नॉलेज भी नहीं है। और organic pesticide या ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का ये भी बेनिफिट होता है फ्रेंड्स कि अगर हमसे मान लीजिए थोड़ा बहुत क्वांटिटी ऊपर नीचे हो जाती है, कम ज़्यादा हो जाती है, तो हमारे प्लांट्स पर उसके साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको चाहिए सात से आठ लहसुन की कलियाँ और उतनी ही हरी मिर्च, और इनको आपको पीस लेना है। आप इनको ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं, बट मैंने इनको वैसे कूट लिया है फ्रेंड्स। ये देखिए, इसको छीलने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से कूट कर फ्रेंड्स इसको ज़्यादा बारीक करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप मोटा-मोटा कूट लीजिए इसको। और इसको हम इस तरह से बॉटल में डाल देंगे। और आप फ्रेंड्स ये काम करते हुए ग्लव्स भी पहन सकते हैं, क्योंकि अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो जैसे मिर्ची तीखी होती है, क्योंकि इसमें हमें तीखी वाली मिर्च ही लेनी है, और मिर्च तीखी होती है तो वो आपके हाथों में जलन कर सकती हैं फ्रेंड्स, इसलिए अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको ग्लव्स पहन लेने चाहिए। इस तरह से हम बॉटल में इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी डालकर और हम बॉटल में पानी फिल कर देंगे। बॉटल को हम पूरा फिल नहीं करेंगे फ्रेंड्स, उसमें हम थोड़ी सी जगह छोड़ देंगे। और इस तरह से ढक्कन लगाकर फ्रेंड्स हम इसको, ये देखिए मैंने इसकी कैप लगा दी है, और हम इसको अभी अच्छे से हिला लेंगे। और इसको हम दो दिन के लिए छाया वाली जगह पर रखेंगे। इसको धूप में बिल्कुल भी नहीं रखना है, इसको छाया वाली जगह पर ही रखना है। और ये देखिए इतना हिस्सा मैंने खाली छोड़ लिया है क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत गैस भी बनती है, तो उसके लिए थोड़ी सी जगह छोड़ दी जाती है बोतल में। उसके बाद नेक्स्ट डे फ्रेंड्स आपको इसकी कैप को ओपन करना है और उससे पहले आप बॉटल को अच्छे से शेक कर लीजिए और फिर धीरे से इसकी कैप को ओपन कर लीजिए और फिर कैप को वापस बंद कर दीजिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको इस लिक्विड को दो दिन तक छाया में रखना है। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ इसको यूज़ कैसे करना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, इसको दो दिन हो गए हैं और दो दिन के बाद देखिए पानी का कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। आप यूज़ करने से पहले इसको अच्छे से शेक कर लेंगे और फिर इसको इस तरह से ओपन करके आपको इसको छलनी की मदद से छान लेना है। ये बहुत स्ट्रॉन्ग होता है फ्रेंड्स, हाथों में जलन कर सकता है, इसलिए आपको फिर से कहना चाहूँगी कि अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको इसे यूज़ करते टाइम ग्लव्स का यूज़ कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसको छान लिया है और पानी का कलर आप देख सकते हैं बिल्कुल चेंज हो गया है और बहुत स्ट्रॉन्ग pesticide है फ्रेंड्स। मैंने जब स्टार्टिंग में इसको अपने प्लांट पर यूज़ किया तो सिंगल यूज़ में ही इसका 70 टू 80 परसेंट इफ़ेक्ट देखने को मिला। देखिए आप इस तरह एक लीटर पानी में 30 टू 40 एमएल ये जो हमने लिक्विड बनाया है इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो जाता है फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बताया ये organic pesticide है, कोई नुकसान नहीं करेगा। आप thirty forty M L one litre पानी में मिक्स करके उसके बाद अच्छे से फ्रेंड्स इसको पानी में मिक्स करके और प्लांट्स पर स्प्रे कर दीजिए। ये देखिए मैं आपको अपने गुड़हल के प्लांट पर स्प्रे करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स। गुड़हल में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे गुड़हल में कई बार ये प्रॉब्लम भी आती है, कलियाँ तो बनती है लेकिन वो खिलने से पहले ही झड़ जाती है। उनमें फ्रेंड छोटे छोटे पेस्ट का अटैक होता है जो हमें दिखाई भी नहीं देते। तो आप अगर इस pesticide को इस तरह से अपने प्लांट की कलियों पर स्प्रे करेंगे तो उस पर चाहे किसी भी पेस्ट का अटैक हो वो सब ख़त्म हो जाएगा और आपके प्लांट की सारी कलियाँ ब्लूम करेंगी। ये देखिए इस तरह से आप अपने प्लांट पर कलियों पर, पत्तों के ऊपर, नीचे हर जगह स्प्रे कर देंगे। आप इसको गमले की मिट्टी में भी स्प्रे कर दीजिए, क्योंकि जब हम स्प्रे करते हैं और कीड़े झड़कर नीचे मिट्टी में गिरते हैं तो थोड़े टाइम बाद वो दोबारा से रिवाइव हो जाते हैं। आप इसको मिट्टी में भी स्प्रे कर दीजिए और पत्तों के नीचे भी स्प्रे कर दीजिए। और इस तरह की फ्रेंड जो ख़राब पत्तियाँ होती हैं आपके प्लांट में, उनको आपको साथ के साथ निकाल देना चाहिए। और आपको फ्रेंड्स पहले ही यूज़ से इसका इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। ये देखिए ये मेरा दूसरा हिबिस्कस का प्लांट है, इस पर भी मैं इसको स्प्रे कर दूंगी और जो कलियां हैं उन पर भी स्प्रे कर दूंगी। उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स ये मेरा जेड प्लांट है और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इस पर ब्लैक एफिड्स का बहुत ज़्यादा अटैक हुआ है। काले काले छोटे छोटे जो कीड़े होते हैं वो ये देखिए आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, काले वाले कीड़ों का अटैक हुआ है इस पर। तो इस पर भी फ्रेंड्स मैं इसे स्प्रे कर दूंगी।
और एक आपको प्रिकॉशन याद रखनी है फ्रेंड्स, इसको यूज़ करते टाइम इसको आपको या तो सुबह सुबह जल्दी यूज़ करना है, मतलब early in the morning use करना है, या फिर आपको इसे शाम के वक्त यूज़ करना है। आपको इसको दोपहर को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। या तो आप अर्ली मॉर्निंग कीजिए या फिर आप शाम को इसको यूज़ कीजिए। उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरा मैरीगोल्ड का प्लांट और इसमें आप देख सकते हैं स्पाइडर माइट्स का अटैक हुआ है। देखिए लीफ पर वाइट वाइट लाइंस दिखाई देंगी आपको, ये स्पाइडर माइट्स का अटैक होता है। और मैरीगोल्ड में ही क्या इस टाइम पर आपको रोज़ में काफ़ी सारे प्लांट्स में स्पाइडर माइट्स का अटैक देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप ये जो मैंने organic pesticide बताया है हरी मिर्च और लहसुन का, इसको आप हर टेन डेज़ में अपने प्लांट्स पर स्प्रे कर दीजिए। अगर आपके प्लांट पर pesticide पेस्ट का अटैक हो चुका है तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, और अगर पेस्ट का अटैक नहीं है तो आपका प्लांट बीमारियों से बचा रहेगा, उस पर कोई पेस्ट का अटैक होगा ही नहीं। आपको आज का वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो में बढ़िया सी जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.